दोस्तों, आज के इस वीडियो लेसन में हम लोग बात करने जा रहे हैं एजी गार्डनर का एक बहुत ज्यादा फेमस और well known essay on habits के बारे में। पहले ही एक हम लोग ऑलरेडी एक वीडियो में हम लोग एजी गार्डनर के लाइफ history से रिलेटेड और कुछ एक की पॉइंट्स के बारे में हम लोग ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। उस वीडियो का लिंक आप लोगों को डिस्कस, अ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अभी के लिए फिलहाल दोस्तों हम लोग स्टार्ट करते हैं on habits by A G Gardiner.
तो दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों के साथ में एक बात शेयर करना चाहूँगा कि अगर आपके पास में इस चैप्टर का ओरिजिनल टेक्स्ट नहीं है तो अभी आप लोग इसी वीडियो के जैसे ही डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएंगे, वहाँ पर मैंने आप लोगों के साथ में एक फेसबुक ग्रुप का लिंक शेयर किया हुआ है। उस लिंक को टच करते ही जो भी इस चैप्टर से रिलेटेड ओरिजिनल टेक्स्ट के फोटोग्राफ्स वगैरह हैं वो सभी आपको वहाँ से मिल जाएंगे। तो फिलहाल अभी ज़्यादा टाइम को ना वेस्ट करते हुए स्टार्ट करते हैं on habits by A G Gardiner. जैसे कि यहाँ पर चैप्टर के नाम से ही पता चल रहा है ऑन हैबिट्स, मतलब कि आदतों से रिलेटेड इस चैप्टर में बात बताई गई है कि जो भी हमारी आदतें होती हैं वो किस किस तरीके की होती हैं। हमें आदतों को पाल-, पालना चाहिए, हमें आदतों को बनाना चाहिए, ठीक है, लेकिन हमें आदतों का गुलाम नहीं हो जाना चाहिए, ठीक है। इस चैप्टर में एजी गार्डनर ने हमको ये सबसे अच्छी चीज़ बताई है कि आदतें जो होती हैं हमारी लाइफ को बहुत ही ज़्यादा कन्वीनियंसी या फिर बोले तो, अ, कंफर्टेबल बनाती है हमारी लाइफ को। जैसे कि कोई मशीन होती है ना, किसी काम को करने में वो बहुत ही ज़्यादा आसान बना देती है हमारे काम को। कोई भी मशीन होती है हमारे काम को जिस तरीके से आसान बनाती है, उसी तरीके से अगर हमारी आदतें जो होंगी, अच्छी आदतें होंगी, तो हमारी लाइफ को जीने के लिए बहुत ही ज़्यादा आसान बना देगी, ठीक है। सपोज फॉर एन एग्जाम्पल, मैं आपको एक एग्जाम्पल देकर के बताता हूँ। जैसे कि अगर आपकी आदत है तीन घंटे तक की या चार घंटे तक की लगातार लिखते रहने की और आपके हाथ नहीं दुखते, तो ये आपकी एक अच्छी आदत गिनी जाएगी, क्योंकि ड्यूरिंग the examination जब आप एग्जाम देने जाएंगे तो वहाँ पर आप कॉन्टिन्यूअस लगातार तीन चार घंटे तक की, अ, लिख पाएंगे, ठीक है। तो इसी तरीके से यहाँ पर जो इस चैप्टर का मेन मोटिव है वो एजी गार्डनर का ये समझाना है, ये बताना है कि हमें आदतों को रखना चाहिए। आदत जो भी होती है हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा, अ, कन्वीनियंसी हमको हमारी लाइफ को प्रदान करती हैं, ठीक है। लेकिन समय पर, समय आने पे, ठीक है, जब टाइम टू टाइम, मतलब कि जब टाइम आए तो हमारी आदतों में चेंजमेंट भी होना चाहिए, ठीक है। चेंजमेंट भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ऐसा नहीं कि आपने कोई आदत बना ली तो इसका मतलब कि अब वो कॉन्टिन्यूअस चलती रहेगी, चलती रहेगी, चलती रहेगी और फिर आप कभी भी उसमें चेंजमेंट नहीं करेंगे, ठीक है। आपको आदतों में चेंजमेंट करना चाहिए फॉर इम्प्रूवमेंट, ठीक है। इम्प्रूवमेंट के लिए आपको अपनी आदतों में चेंजमेंट लगातार कॉन्टिन्यूअस करते रहना चाहिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों। यहाँ पर से देखते हैं कि हमारे इस इस पूरे ऐसे में दोस्तों इन्होंने एक तरीके से बोले तो फाइव मेन पॉइंट्स बताए हैं, ठीक है। फाइव मेन पॉइंट्स का मतलब, या फिर आप फोर मान सकते हैं, फाइव मेन पॉइंट्स मतलब कि फाइव सेशंस बताए हैं, फाइव छोटी छोटी स्टोरीज को लेकर के इन्होंने अपनी बात को बहुत ही अच्छी तरीके से रिप्रेजेंट किया है और बताया है। तो जो हमारा फर्स्ट पैराग्राफ है, फर्स्ट पॉइंट है या फिर फर्स्ट सेशन है, ठीक है, वो ये कुछ इस तरीके से स्टार्ट होता है कि I sat down to write an article this morning but found I could make no progress. जो राइटर है एक सुबह बैठा हुआ है पेन और कागज़ लेकर के, ठीक है, उसके दिमाग में कई सारे थॉट्स आ रहे हैं और वो आर्टिकल को लिखना चाहता है, ठीक है। जो राइटर है एक सुबह एक आर्टिकल लिखने के लिए एक पेन और कागज़ लेकर के बैठा है, लेकिन उसको कुछ ऐसा फील होता है कि वो कुछ भी प्रोग्रेस नहीं कर पा रहा है। उसके दिमाग में जो भी थॉट्स तो आ रहे हैं, लेकिन वो उन थॉट्स को कागज़ पे नहीं उतार पा रहा है। ऐसा उसको लग रहा है जैसे कि कोई भी मशीन होती हो उसमें कोई ग्रिट लग जाती है, मतलब कि कोई जंग लग जाती है या फिर कोई चीज़ अटक जाती है, तो मशीन के जो भी पहिए होते हैं वो चलने से मना कर देते हैं। उसी तरीके से सेम राइटर को ऐसा लग रहा है कि कुछ ना कुछ तो अटक गया है, या फिर कुछ ना कुछ तो मेरे थॉट्स के बीच में और मेरे हाथ के बीच में, आर्टिकल लिखने के बीच में कुछ ना कुछ तो आ रहा है, ठीक है, जो कि सही नहीं है। वैसे तो मैं, मेरी आदत बहुत अच्छी है कि मैं जब भी बैठता हूँ आर्टिकल लिखने के लिए तो बहुत ही आसानी से मैं आर्टिकल लिख देता हूँ, ठीक है। और जो मेरे पास में पेन है वो भी बहुत ज़्यादा एक न्यू फाउंटेन पेन है। फाउंटेन पेन से याद आता है कि जब बचपन के दिनों में हम लोग यूज़ करते रहते थे, जिसमें ऐसा पेन जो कि जिसमें इंक भरी जाती थी और फिर उसको हम लोग यूज़ करते थे, तो वही फाउंटेन पेन को लेकर के बैठा हुआ है। और ये एकदम न्यू फाउंटेन पेन है जो कि इसके टू और थ्री वेल मीनिंग फ्रेंड्स ने मिल करके दिया होगा इसको, ठीक है, जो कि it was an excellent pen, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा एक्सीलेंट पेन होता है, जो कि इसके दो और तीन चार मित्रों ने मिल करके इसके एनिवर्सरी में गिफ्ट किया होता है, ठीक है। जो पेन होता है वो भी चलने में बहुत ही ज़्यादा स्मूथ होता है, बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबल तरीके से आप इसको लिख सकते हैं, किसी भी तरीके से इसको मूव कर सकते हैं। ऐसा नहीं कि पेन में दिक्कत है या फिर कागज़ ही नहीं सही है, ठीक है, या फिर कुछ और फिजिकल चीज़ है, या फिर मतलब कि बोले तो कि कोई और समस्या है, ऐसा कुछ भी नहीं है जो आ, लेकिन फिर भी ये जो राइटर है वो आर्टिकल को नहीं लिख पा रहा है। क्यों नहीं लिख पा रहा है, इस चीज़ का अभी मैं बताऊंगा क्यों नहीं लिख पा रहा है इसको, ठीक है। वो बहुत देर तक सोचता है, इसका एनालाइज करता है कि क्या चीज़ है, ऐसी क्या चीज़ है जो कि मेरे दिमाग में भी आ रहा है, सब कुछ थॉट्स है, लेकिन फिर भी मैं आर्टिकल नहीं लिख पा रहा हूँ। मेरे पास में एक अच्छा खासा पेन है जो कि बहुत ही स्मूथ चलता है, मेरे पास में कागज़ भी है, मेरे पास थॉट्स भी हैं, लेकिन फिर भी मैं आर्टिकल को क्यों नहीं लिख पा रहा हूँ। तो सडनली उसको इस चीज़ का एहसास होता है दोस्तों कि वो तो अपनी आदत के साथ में भेदभाव कर रहा है, मतलब कि जो उसकी आदत है, उसकी जो राइटर है यानी कि एजी गार्डनर है जो, इनकी आदत ये है कि ये कभी भी जब भी आर्टिकल को लिखने के लिए बैठते थे तो ये पेन को नहीं लेकर के बैठते थे, ये पेंसिल को लेकर के बैठते थे। लेकिन अभी आज क्या है दोस्तों, इन्होंने न्यू फाउंटेन पेन को लेकर के रखा है, यानी कि ये आज पेन के साथ में बैठे हुए हैं और आर्टिकल को लिखना चाहते हैं, तभी इनको ये आर्टिकल नहीं लिख पा रहे हैं। ठीक है, तो यहाँ पर ये चीज़ बताते हैं कि जो पेन का टच है ना, वही मेरे लिए अनफैमिलियर है। ऐसा लग रहा है कि मैं पेन को लेकर के बैठा हूँ तो वो मेरे लिए एक तरीके की फॉरेन लैंग्वेज है, या फिर कुछ भी जो भी मैं लिखता हूँ वो मेरे लिए एक तरीके की फॉरेन लैंग्वेज के बराबर है। ठीक है, ऐसा कुछ जो कि मैं पेन से नहीं लिख सकता। ये कभी कदार बहुत ही ज़्यादा हार्डली पेन का यूज़ करते थे दोस्तों, केवल साइन वगैरह करने में बोले तो ठीक है, केवल साइन वगैरह करते थे पेन से, बाकी ये पेन का यूज़ नहीं करते थे। ठीक है, पेंसिल का यूज़ करते थे। और पेंसिल का यूज़ करते करते दोस्तों इनको इनकी ऐसी इतनी ज़्यादा गहरी आदत हो गई थी कि जब ये आर्टिकल को लिखने के लिए बैठे तो वो लिख नहीं पा रहे थे। ठीक है, इनके दिमाग के बीच में जो इनकी थॉट्स चल रही थी उस चीज़ के बीच में और आर्टिकल के लिखने के बीच में, यानी कि इनके हाथ के बीच में आर्टिकल को लिखने के बीच में इनका क्या आ रहा था, पेन आ रहा था। क्या चीज़ अटकी हुई थी, पेन ही अटका हुआ था। ठीक है, अगर वो पेन ना होता, पेंसिल होती, तो ये बहुत ही आसानी से और कंफर्टेबल तरीके से अपने आर्टिकल को लिख पाते। तो इस तरीके से जो फर्स्ट पैराग्राफ है या फिर फर्स्ट सेशन है दोस्तों, या फर्स्ट पैराग्राफ मैं नहीं बोलूँगा, यहाँ पर जो फर्स्ट सेशन है जिस तरीके से इन्होंने अपनी बात को खुल करके बताया है इस स्टोरी में या अपनी खुद के बारे में कि इनकी जो आदत थी वो पेंसिल के साथ लिखने की थी, लेकिन ये आज पेन को लेकर के बैठे हुए हैं तभी ये नहीं लिख पा रहे हैं आर्टिकल को। ठीक है, तो इन, इनको क्या होना चाहिए, पेंसिल से लिखो आप भैया, पेन से लिखो, कोई भी फ़र्क नहीं पड़ता। ठीक है, इनकी आदत वैसे तो नॉर्मली क्या होना चाहिए कि आप पेंसिल से लिखो या फिर पेंसिल से लिखो, पेन से लिखो, पेंसिल से लिखो, कोई भी फ़र्क नहीं होना चाहिए। ठीक है, आपका आर्टिकल लिखना चाहिए, लेकिन इनकी इन, ये एक अच्छी आदत तो थी, लेकिन साथ ही साथ में ये आज इनके लिए बुरी आदत भी बन गई, जिसके लिए इनको फेलर का सामना करना पड़ा। इनको क्या चाहिए था दोस्तों कि समय के अकॉर्डिंग टाइम को देखते हुए जब इनके पास में पेंसिल नहीं थी तो फिर पेन से लिख सकते थे। ठीक है, कोई भी इतनी बड़ी बात नहीं है, लेकिन फिर भी इनकी आदत नहीं थी। जैसे कि एक एग्जाम्पल मैं आपको अपनी तरफ से देता हूँ कि जैसे कोई एक आदमी है, ठीक है, कोई एक आदमी है, उसकी आदत है कि वो सुबह सुबह जल्दी उठ करके छः बजे उठता है और फिर वो एक्सरसाइज करता है। ठीक है, तो अब एक्सरसाइज करना क्या है, एक अच्छी आदत है। ठीक है, लेकिन अब सपोज that कि उस आदमी को सुबह उठ करके कहीं पर जाना है जल्दी, ठीक है, साढ़े छः बजे मान लो उसको जाना है और वो एक घंटे तक लगातार एक्सरसाइज करता है, तो अब जिस दिन उसको जल्दी कहीं जाना होगा तो उसकी इतनी ज़्यादा ये गहरी आदत हो गई कि उसको सुबह उठते अगर वो एक्सरसाइज नहीं करेगा तो उसको, उसका पूरा दिन बेकार चला जाएगा। तो अब वो सुबह सुबह उठा भी छः बजे, ठीक है, उसको जल्दी भी जाना है और वो अब एक घंटे के लिए एक्सरसाइज करने के लिए बैठ गया, ठीक है। तो वैसे तो देखा जाए तो उसकी आदत बहुत ही अच्छी थी, ठीक है, एक्सरसाइज करने की, लेकिन जब टाइम आया उसको चेंजमेंट करने का, आप भैया एक्सरसाइज जो थे आप वो शाम को कर लेते या फिर थोड़ा जल्दी उठ जाते, पाँच बजे उठ जाते, ठीक है। तो फिर वहाँ पर क्या होता है, थोड़ा सा आदत का, आदत जो हमारी हैबिट्स होती है उसमें थोड़ा सा चेंजमेंट माँगता है। आप थोड़ा सा चेंजमेंट करके जो भी आपकी नॉर्मल डेज की आदत है, ठीक है, उसमें थोड़ा सा इम्प्रूवमेंट कर सकते हैं। और इसकी वजह से दोस्तों उस आदमी को क्या करना पड़ेगा, फेलर का सामना करना पड़ेगा अपनी आदत की वजह से, वो लेट हो जाएगा, ठीक है, और लेट हो जाएगा तो फिर उसको सुनना पड़ेगा जा करके, ठीक है। तो हमें आदतों को बनाना तो चाहिए, हमारी आदत जो होती है हमार हमको बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबल हमारी लाइफ को बनाती हैं, सुविधाजनक बनाती है हमारी लाइफ को, ठीक है। लेकिन टाइम टू टाइम जब बात आए चेंजमेंट की तो हमें उसको चेंजमेंट करने से भी पीछे नहीं हटना चाहिए, ठीक है। हमें आदतों को, आदतों के साथ काम करना चाहिए, लेकिन जब बात आए कि इसमें भैया कोई चेंजमेंट करो तो उस चीज़ में भी हमको पीछे नहीं हटना चाहिए। तो दोस्तों ये तो हमारा फर्स्ट पैरा था। अब दोस्तों जो सेकेंड पैरा है, मैं आप लोगों को ऐसा शॉर्ट में स्टोरीज बता रहा हूँ। यहाँ पर जो भी चीज़ें लिखी हुई हैं ये सारी चीज़ों को आप बाद में पढ़िएगा आराम से बैठ करके, ठीक है। जो भी चीज़ें लिखी हुई मैं आप लोगों को ऐसा एक्सप्लेन करना हूँ क्या चीज़ें हैं, क्या स्टोरी है, क्या समरी है, ठीक है, इस इसे की। तो अभी देखिए जो सेकंड हमारा ये पैरा है या फिर सेकंड जो भी हमारा सेशन है उसमें एक और स्टोरी को लेकर के राइटर अपनी बात को बताना चाहता है। और इस इस स्टोरी में दोस्तों सर वेल्टर स्कॉट और मिस्टर रॉगर की बात करी गई है, जो मिस्टर सर वेल्टर स्कॉट हैं, ठीक है। सर वेल्टर स्कॉट कौन है ये भी हमको आगे पता चलेगा ये कौन है, ठीक है। और मिस्टर रॉगर कौन है ये भी आगे पता चलेगा कौन है, ठीक है। तो जो mister sir sir Walter Scott है ना, तो ये अपने बचपन की दिनों की कहानी को मिस्टर रॉगर को बता रहे हैं या फिर सुना रहे हैं, ठीक है। और ये चीज़ बताते हैं कि बचपन के दिनों में क्या हुआ करता था, जब ये कॉलेज लाइफ में थे तो एक लड़का था जो कि बहुत हमेशा टॉप पे आया करता था, हमेशा कोई भी उससे क्वेश्चन पूछा जाता था, कोई भी टीचर उससे कुछ भी क्वेश्चन पूछते थे और वो हमेशा बता लेता था, ठीक है। तो वो हमेशा टॉप पे आता था, जिसकी वजह से अब जाहिर सी बात है एक ही लड़का सब कुछ अगर बताएगा तो बाकी जो भी लड़के बैठे होंगे उनको थोड़ा सा कहीं ना कहीं इरिटेशन, मतलब कि चिढ़ एक दूसरे में जो होते हैं ना कि चिढ़ पैदा होगी या फिर जेलस की कुछ भावना आएगी। तो इसी तरीके से जो सर वेल्टर स्कॉट थे ना, उनको थोड़ा सा उस लड़के से क्या था, इरिटेशन हो गया था या फिर चिढ़ हो गई थी या फिर जलन हो गई थी, ठीक है, उस लड़के से। तो उस चीज़ को, उस चीज़ को उन्होंने एक चीज़ नोटिस करी कि जब ये, जब भी लड़के से इस क्वेश्चन पूछा जाता है, जब भी कोई टीचर इस लड़के से क्वेश्चन पूछती हैं, ठीक है, और ये लड़का खड़ा होकर के बताने लगता है क्वेश्चन, तो ये करता क्या है, सबसे पहले जैसे ये खड़ा होता है तो ये जो भी अपना कोट पहने है ना, तो वो कोट के जो भी लोअर पार्ट में नीचे वाला जो सबसे बटन लगा होता है उसको क्या करा करता है, वो टटोला करता है। मतलब टटोलने का मतलब कि उसको मूवमेंट किया करता है उसमें, ठीक है, नोचा करता है, आगे करना पीछे करना, बहुत सारे ऐसे लोगों की आदतें होती हैं, ठीक है, जैसे नाखून चबाना जो कि बिना किसी वजह की आदत होती है, ठीक है। तो उस तरीके से देखा जाए तो ये जो लड़का था, उन्होंने एक चीज़, सर वाल्टर स्कॉट ने एक चीज़ नोटिस करी कि जब भी ये लड़का खड़ा होता है और खड़ा होकर के आंसर देने लगता है तो ये क्या करता है, अपने कोट के लोअर पार्ट वाली बटन को टटोला करता है या उसको नोचा करता है, ठीक है। तो उन्होंने सोचा क्यों ना इसका दिमाग को डाइवर्ट कर दिया जाए, इसकी ये जो आदत है, ये जो बटन को नोचने वाली, इसको, इसकी बटन को काट दिया जाए। इससे क्या होगा कि इसका जो दिमाग होगा वो डाइवर्ट हो जाएगा और डिस्ट्रैक्ट हो जाएगा, इसका ये आंसर नहीं दे पाएगा। और जैसा इन्होंने सोचा वैसे ही हुआ, ठीक है। इन्होंने नाइफ ली, उस लड़के की बटन को काट दिया धीरे से, ठीक है, किसी तरीके से उस लड़के की जो लोअर पार्ट की बटन होती है कोट की, उसको काट दिया। और जब उससे नेक्स्ट टाइम लड़के से क्वेश्चन पूछा गया, जब मैम मैडम ने पूछा उससे क्वेश्चन, तो खड़ा तो हुआ बहुत ही कॉन्फिडेंस के साथ में, और जैसे ही बताना स्टार्ट किया उसने तो अपने आदत के अकॉर्डिंग उसने अपने कोट के लोअर पार्ट वाली बटन को फिर से टटोलना स्टार्ट कर दिया। अब हर बार की तरीके हुआ क्या कि उसको बटन वहाँ पर मिलनी चाहिए, लेकिन इस बार उसको वहाँ पर बटन नहीं मिली। तो इससे क्या हुआ, उसका जो दिमाग था वो डाइवर्ट हो गया, ठीक है। अब उसका जो ध्यान था वो डाइवर्ट होकर इस चीज़ पर फोकस हो गया कि मेरी बटन कहाँ चली गई, ठीक है। उसको, उसको ये चीज़ फील होने लगी कुछ तो मिसिंग है, कुछ तो गड़बड़ है, ठीक है, जो मेरी बटन थी वो कहाँ चली गई। उसका जो दिमाग था वो वहाँ पर से हट गया, डिस्ट्रैक्ट हो गया, जो भी उस क्वेश्चन उससे पूछा गया था, और वो सिंपल सी बात है कि वो उसका आंसर नहीं बता पाया, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि एक आदत, एक छोटी सी, एक बहुत ही ऐसी आदत जो कि बिना वजह की थी, बहुत ही छोटी सी आदत थी, उसकी वजह से वो हार गया लड़का, ठीक है, वो नहीं क्वेश्चन का आंसर बता पाया, ठीक है। तो यहाँ पर भी एक जो हमारा सेकंड सेशन है, ठीक है, उसमें भी एक छोटी सी स्टोरी को नरेट करके इन्होंने बताया है कि किस तरीके से हमारी छोटी-छोटी आदतें होती हैं जो कि जिनकी वजह से हमको फेलर का या फिर सक्सेस का सामना करना पड़ता है, ठीक है। यही हम यही छोटी-छोटी आदतें होती हैं जो कि हमारे जिम्मेदार होती हैं हमें फेलर और सक्सेस की शक्ल दिखाने के लिए, ठीक है। तो ये हमारा सेकंड पैरा था, इसको आप और भी अच्छी तरीके से, डीप तरीके से पढ़िएगा, ठीक है। बहुत ही ज़्यादा है, मैं इतना ज़्यादा एक्सप्लेन करके नहीं बताया जा सकता, ठीक है। तो समरी है, इसको मैं आप लोगों को मोटा-मोटा बता देता हूँ, आप बाकी इसको पढ़िए, कोई भी प्रॉब्लम होती तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं, ठीक है। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना मत भूलिएगा, क्योंकि आपके लाइक से हमारी एनर्जी बनती है, हमारी बैटरी जो होती है वो थोड़ी सी चार्ज होती है और, और ज़्यादा वीडियोस को पोस्ट करने का मोटिवेशन मिलता है, ठीक है। तो अभी देखिए दोस्तों, थर्ड हमारा सेशन है, थर्ड सेशन में भी एक छोटी सी स्टोरी को बताई गई है। अब ये थर्ड सेशन को स्टार्ट करने से पहले मैं अपने लाइफ का एक छोटा सा एक्सपीरियंस, कुछ दिनों पुरानी बात को मैं आप लोगों के साथ में शेयर करता हूँ अपने जीवन की, ठीक है। यहाँ पर कोई भी किताब से रिलेटेड बात नहीं है कि जब हम लोग, है ना, मतलब कि जब हमारा स्कूल था, जब मेरा स्कूल था, जब मैं स्कूल जाता था तो वहाँ पर एक कंप्यूटर लैब हुआ करती थी। जब कंप्यूटर लैब के अंदर हम लोग घुसते थे तो हम लोगों को अपना शूज़ एंड सॉक्स को है ना क्या करना पड़ता था, बाहर उतार के रखना पड़ता था, ठीक है, तब अंदर एंट्री होती थी। तो हम लोगों की मोस्टली लड़कों की आदत क्या होती थी कि भैया जल्दी घुसने के लिए जल्दी हमको कंप्यूटर एक, एक अच्छा सिस्टम मिल जाए, इसकी वजह से हम लोग क्या करते थे, अपने शूज़ और सॉक्स को बहुत ही बहुत ही जल्दबाजी में इधर से उधर मतलब फेंक दिया करते थे और सारे एक जगह पर ही इकट्ठा हो जाते थे, मिक्सअप हो जाते थे और अंदर घुस जाते थे। ऐसा रिजल्ट होता क्या था कि जब हम लोग वापस आते थे, ठीक है, जब वापस आते थे कंप्यूटर क्लास को पूरा करके, तो जब वापस आते थे तो वो जो शूज़ एंड सॉक्स थे वो आपस में मिक्सअप इतने ज़्यादा हो जाया करते थे कि हमको समझ ही में नहीं आता था क्योंकि कौन सा मेरा है, कौन सा मेरे दोस्त का है, ठीक है, क्योंकि सभी के शूज़ और सॉक्स एक ही जैसे होंगे, जाहिर सी बात है, स्कूल डेज में सबके एक जैसे होते हैं, ठीक है। और कई बार तो ऐसा भी होता था कि वो एक्सचेंज भी हो जाया करते थे, फिर बाद में पता चलता था। तो इसी से रिलेटेड यहाँ पर भी एक बात बताई गई है, जो राइटर है वो एक क्लब से बिलोंग करता है। यहाँ पर लिखा हुआ है ना, I willings to a club, ठीक है, जो राइटर है वो एक क्लब से बिलोंग करता है। और ये जो क्लब है ना दोस्तों, ये काफ़ी बड़ा क्लब है, लेकिन इतना ज़्यादा बड़ा नहीं है कि इसमें जितने लोग आते हैं। जैसे कि बोले कि एक कमरा है मेरा, मेरे पास में एक कमरा है जो कि मेरे लिए काफ़ी सफिशिएंट है, उसमें मैं अच्छे तरीके से अपना सारा सामान को रख सकता हूँ, अरेंजमेंट कर सकता हूँ, सब कुछ कर सकता हूँ, तो वो कमरा मेरे लिए सफिशिएंट है, काफ़ी बड़ा है। लेकिन अगर बोले कि उसी कमरे में चार और लोग आ जाएँ और चारों लोग अपना अपना सामान रख लें, बुधिया बिस्तर रख लें वहाँ पर, तो वो कमरा क्या हो जाएगा, जो मेरे लिए बड़ा था वो चार लोगों के लिए क्या हो जाएगा, छोटा हो जाएगा। इसी तरीके से सेम यहाँ पर यही बात बताई गई है कि जो क्लब था वो अपने आप में तो काफ़ी बड़ा था, लेकिन इसमें जो लोग आते थे वो बहुत ज़्यादा थे, इस वजह से काफ़ी छोटा था, ठीक है। तो क्लब में अंदर जाने से पहले इन लोगों को क्या करना पड़ता था दोस्तों, जो भी यहाँ पर क्लब में जाने वाले लोग होते थे, इन लोगों को अपना कोट एंड हैट को जो भी होता था वो हुक में टांग करके अंदर जा, जाना पड़ता था, मतलब कि कोट और हैट को उतारना पड़ता था, उसके बाद में ये लोग अंदर जाते थे। अब अंदर जाके क्या करते थे ये चीज़ पता नहीं है, फिलहाल ये लोग वहाँ पर जाते थे और कोट एंड हैट को बाहर ही उतार कर जाते थे। तो जो राइटर है उसकी आदत थी वो भी जल्दी घुसने के चक्कर में फटाक से अपने कोट उतारा, फटाक से अपना हैट उतारा, और कहीं भी भी जो भी उसको हुक दिखी, जो भी कीले नहीं होते ना टांगने वाले, तो उसमें कहीं पर भी टांग दिया और अंदर घुस गया। ऐसा रिजल्ट जब वो वापस आता था बाहर, तो अब सभी लोगों की कोट एक जैसे हैं, सभी लोगों की हैट एक जैसी है, तो उसको ढूंढने में काफ़ी कठिनाई होती थी, ठीक है। तो ये चीज़ काफ़ी कठिनाई भरी होती थी कि उसको किस तरीके से फाइंड आउट करना है। तो इसने है ना एक छोटा सा चेंजमेंट किया, इसने अपनी आदत में एक छोटा सा चेंजमेंट किया। इसने ये सोचा कि ये जो मेरा समय बर्बाद होता है ढूँढने में और इस चीज़ को करने में, तो अब मैं आगे से किया कर, क्या करूँगा, एक छोटी सी आदत को मैं पालता हूँ और इस आदत को बनने में दो चार दिन का समय लगेगा और अब से जब भी मैं कभी आया करूँगा तो मैं अपना कोट और हैट को एक निश्चित हुक में टांगा करूँगा, जो भी एक मतलब जो एक हुक होता है, ठीक है, उसमें मतलब उसी में टांगा करूँगा, जिस मतलब रोज़ रोज़ आकर के एक ही हुक में टांगा करूँगा, ठीक है। अगर मान लो कि वो हुक भरा है पहले से, किसी ने उसमें टांग रखा है अपना हैट और कोट, तो फिर मैं क्या करूँगा, उसके जो भी नियरेस्ट हुक हैं इधर उधर वहाँ पर टांग दिया करूँगा, ठीक है। इससे क्या होगा, जब वो वापस आएगा अपना कोट और हैट को लेने तो फिर उसको ज़्यादा ढूँढने ढूंढना नहीं पड़ेगा, ठीक है। उसको जो डिफ़िकल्टी होती है ढूँढने में वो चीज़ नहीं होगी, ठीक है। तो उसने एक छोटा सा इम्प्रूवमेंट किया और छोटा सा एक ही ये बोले तो कि आदत बनाई, ठीक है। दो चार दिन का समय लगेगा इसमें ज़रूर, लेकिन ये एक अच्छी आदत बन जाएगी, इसमें चेंजमेंट होगा और ये काफ़ी दिनों तक की हमको मतलब कि डिफ़िकल्टी जो मुझे फेस करनी पड़ती है, उसको राइटर को फेस करनी पड़ती है, अब वो उसको ज़्यादा और नहीं फेस करनी पड़ेगी, ठीक है। तो यहाँ पर आपने देखा कि एक छोटे से एग्जाम्पल से इसने कितना अच्छा हमको बात बताई कि जो भी हमें आ, हमारी आदतें होती हैं ना, उसको हमको किस तरीके से आ, किस तरीके से उनमें बदलाव करते रहना चाहिए, चेंजमेंट करना चाहिए फॉर बेटरमेंट, बेटरमेंट बनाने के लिए, ठीक है। हमको किस तरीके से चेंजमेंट उसमें करना चाहिए, ठीक है। अगर हम उसमें चेंजमेंट नहीं करेंगे तो फिर क्या होगा, हमें डिफ़िकल्टी का सामना करना पड़ेगा, ठीक है। जैसे उसकी आदत थी, पहले वो आकर के इधर उधर कहीं ना कहीं फेंक देता था, अब उसकी आदत क्या हो जाएगी कि दो चार दिन उसमें बनने में समय लगेगा, अब वो आकर के एक निश्चित ही हुक में अपने हैट और कोट को टांगा करेगा, जिससे जब वो वापस उसको लेने आएगा तो उसको वो आसानी से जल्दी मिल जाया करेगा, ठीक है। यही चीज़ हम भी पहले ऐसे सोच लेते कि कंप्यूटर लैब जाने से पहले हम भी अपने शूज़ और सॉक्स है ना एक सभी लोगों से थोड़ा सा अलग उतारेंगे, जिससे कि जब हम वापस आएँ तो हमको वो शूज़ और सॉक्स को ढूँढने में ज़्यादा कठिनाई ना हो, ठीक है, जल्दी से मिल जाए और लोगों के में मिक्सअप ना हो, ठीक है। तो यही एक छोटी-छोटी आदतें होती हैं जो कि हमको बनानी चाहिए, ठीक है, चेंजमेंट करते रहना चाहिए इन सभी में। और आगे इन्होंने दोस्तों यहाँ पर जो थर्ड, थर्ड जो सेशन है वो भी कंप्लीट होता है इस तरीके से, इन्होंने इस बात से। I hope कि आप लोगों को सब कुछ समझ में आ रहा होगा। अगर आप नहीं आ रहा है तो आप प्लीज़ कोई भी जो अभी आपके पास में सजेशंस वगैरह हैं वो आप सबको जो भी है वो आप फ्री हैं, ठीक है। कमेंट बॉक्स आपके लिए बना हुआ है, आप उसमें लिखिए जो भी मर्जी है, ठीक है, कि आपको कोई सजेशन देना है या फिर आपके पास में कोई एक अच्छा आइडिया है। मैं नहीं बोलता कि एकदम मैं परफेक्ट हूँ, ठीक है, तो आप वहाँ पर जा कर के दे सकते हैं। अगर ज़रूरी होगा तो मैं उसको पढ़ूँगा, समझूँगा और साथ ही साथ में उसको इम्प्लीमेंट करने का भी कोशिश करूँगा, ठीक है। तो कि किस तरीके से मैं और एक्सप्लेन करके अच्छा बता सकता हूँ आप लोगों को, ठीक है। तो ये तो हमारा अभी थर्ड पॉइंट था। अब जो फोर्थ पॉइंट आता है ना, फोर्थ या फोर्थ सेशन जो आता है हमारा, उसमें भी एक छोटी सी स्टोरी है जो कि रिलेटेड है मिस्टर बेल्फर से, ठीक है। मिस्टर बेल्फर से की एक छोटी सी स्टोरी यहाँ पर बताई गई है। जो मिस्टर बेल्फर थे ये क्या थे, प्रवक्ता थे, स्पीच दिया करते थे लोगों को, और इनकी एक बहुत ही ज़्यादा एक अच्छी भी आदत थी और समय को देखते हुए यही आदत इनकी बुरी भी बन गई, ठीक है। इनकी आदत क्या थी दोस्तों, जब भी स्पीच देते थे तो अपने हाथों का भरपूर यूज़ करते थे। जैसे नहीं कि बहुत लोग होते हैं स्पीच बोलने के दौरान में बहुत ही ज़्यादा हाथों का मूवमेंट किया करते हैं, हाथ हिला हिला करके बोला करते हैं, ठीक है। तो यही चीज़ मिस्टर बेल्फर की भी आदत थी। अब ये स्पीच दिया करते थे लोगों को, और एक दिन होता क्या दोस्तों कि इनकी स्पीच लगी होती है और इनको स्पीच देने के लिए जाना पड़ता है, ठीक है। तो ये करते क्या हैं कि रोज़ के तरीके तैयार होते हैं, लेकिन उस दिन है ना ये अपने एल्डर ब्रदर के कपड़े पहन लेते हैं, मतलब कि अपने से बड़े भाई के कपड़े ये पहन लेते हैं। यहाँ पर लिखा हुआ है कि जो यूनिफॉर्म है, uniform of an elder brother, ठीक है, जो अपने बड़े भाई के कपड़े को पहन लेते हैं, शर्ट को पहन लेते हैं, जिसका रिजल्ट क्या होता है, जो इनकी आदत होती है ना कि हाथ को हिला हिला करके बात करने की, ठीक है, तो रिजल्ट क्या निकलता है कि जो इनके बड़े भाई के कपड़े होते हैं वो थोड़े से इनके ज़्यादा अनकंफर्टेबल या फिर अनफिट होते हैं, और इनकी जो भी आस्तीनें होती हैं या फिर बाजू जो होती है, ठीक है, ये कुछ ज़्यादा ही बड़ी होती है और इसकी वजह से ये ज़्यादा हाथ नहीं हिला पाते, ठीक है। जब ये खड़े होने, होते हैं जाकर के स्टेज में बोलने वाले होते हैं जैसे ही, और ये हाथ को कोई हिलाना चाहते हैं तो वो हिला नहीं पाते, मूवमेंट नहीं कर पाते, जिसकी वजह से इनका जो भी सारा ध्यान होता है वो अपने इनके हाथों को हिलाने में ही डिस्ट्रैक्ट हो जाता है। उसी चीज़ में फोकस ये करा करते हैं कि किस तरीके से मैं अपने हाथों को हिलाऊं, ठीक है। अपनी इस छोटी सी आदत की वजह से ये उस दिन स्पीच अच्छी नहीं दे पाते हैं और ये एक तरीके से बोले तो इनको फेलर का सामना करना पड़ता है, ठीक है। क्यों? जस्ट because of इनकी आदत थी कि हाथों को हिला हिला करके बात करने की, और अगर ये चाहते तो समय को देखते हुए अपनी इस आदत पे थोड़ा सा कंट्रोल करके अपनी स्पीच को अच्छा दे सकते थे, लेकिन हुआ क्या, रिजल्ट क्या निकला, अपनी इस आदत की वजह से इनका इन, ये हाथ नहीं हिला पा रहे थे, अपने से बड़े भाई के कपड़े इन्होंने पहन जो रखे थे, ठीक है, हाथों को नहीं हिला पा रहे थे क्योंकि जो शर्ट थी वो काफ़ी बड़ी थी, उसकी बाजू थी काफ़ी बड़ी थी, वो हाथ को नहीं हिला पा रहे थे, ठीक है। और ये इसी वजह से इनकी जो भी स्पीच थी वो ज़्यादा अट्रैक्टिव नहीं हुई, ठीक है। तो ये तो फोर्थ, फोर्थ सेशन हुआ, फोर्थ, फोर्थ टॉपिक में इनकी बात को बताया गया। तो आई होप कि ये भी आपको चीज़ समझ में आई होगी। और फिर जो फिफ्थ पॉइंट है, इसमें थोड़ा सा एनालिसिस बताया गया है, बस एनालिसिस के बारे में बताया गया है फिफ्थ सेशन में कि इसी तरीके से जो भी है, जो एजी गार्डनर है, वो हमको ये चीज़ बताना चाहते हैं कि देखा आपने कि किस तरीके से बहुत सारे लोग होते हैं कि अलग अलग आदतें होती हैं उनकी और अलग अलग आदतों की वजह से वो किस तरीके से हार जाते हैं, फेलर का उनको सामना करना पड़ता है। और अगर हम चाहें तो अपनी इन छोटी छोटी आदतों में थोड़ा सा इम्प्रूवमेंट, थोड़ा सा चेंज करके उसको बेटर बना सकते हैं। ठीक है, एट लास्ट में बोला क्या जाता है कि जो राइटर होता है ना, वो जो पेन के साथ में लिख रहा होता है, वो क्या करता है, I put up my pen, उन्होंने अब उसने जो राइटर था उसने अपना पेन को रख देता है, ठीक है, और पेंसिल को उठा लेता है, पेंसिल को उठा करके वो लिखना स्टार्ट करता है और आर्टिकल पूरा हो जाता है और आर्टिकल पूरा होकर के हम और आप इसको पढ़ सकते हैं। ठीक है, तो यही आर्टिकल था, वो लिखना चाह रहा था। तो इस पूरे ऐसे में आ, हम लोगों को यहाँ पर फाइव पॉइंट्स कुल मिलाकर के देखने पड़ते हैं, देखने को मिलते हैं। जो फर्स्ट पॉइंट होता है उसमें जो राइटर है वो खाली बैठ करके, सुबह सुबह बैठ करके आर्टिकल लिखना चाहता है पेन और कागज़ के साथ में, लेकिन वो आर्टिकल नहीं लिख पा रहा होता है क्योंकि उसके पास में दोस्तों पेंसिल नहीं होती है। उसकी आदत क्या होती है पेंसिल से लिखने की, पेन से लिखने की नहीं होती, तो इस वजह से वो आर्टिकल नहीं लिख पा रहा होता है। ठीक है, सेकेंड जो सेशन होता है उसमें हम लोगों ने देखा कि सर वेल्टर स्कॉट की स्टोरी होती है। सर वेल्टर स्कॉट क्या करते हैं, मिस्टर रॉबर को अपने बचपन के दिनों की स्टोरी बताते हैं कि एक छोटा सा क्ला, मेरा क्लासमेट था, जब मैं छोटा था तो मेरा एक क्लासमेट था जो कि हमेशा टॉप पे आता था और उसकी आदत थी वो अपने शर्ट के लोअर पार्ट के बटन को हमेशा टटोला करता था क्वेश्चन बताने के, आंसर को सुनाने के दौरान में। तो जो सर वेल्टर स्कॉट होते हैं उससे थोड़ा सा चिढ़ के चिढ़ने की मतलब कि थोड़ा सा जेलस वाली फीलिंग आ जाती है उनमें, तो इस वजह से वो उसके कोट की लोअर पार्ट के बटन को काट देते हैं और जिसकी वजह से वो उसका सारा जो दिमाग होता है, ध्यान होता है, उस क्वेश्चन के आंसर को बताने में ना केंद्रित होकर के वहाँ पर उस कोट के लोअर पार्ट वाली बटन में केंद्रित हो जाता है, जिसकी वजह से वो सही तरीके से आंसर नहीं दे पाता और उस तरीके से दोबारा उसके पास में कॉन्फिडेंस उस उतना ज़्यादा वो वापस नहीं हो आ पाता। ठीक है, जो थर्ड सेशन है उसमें हमने आप लोगों के साथ में बताया कि जो बात थी क्लब, जो राइटर एक क्लब से बिलोंग करता था, वो अपनी हैट और कोट को जिस तरीके से वो हुक में टांगता था, वो तो अपने बेटर चेंजमेंट के लिए, मतलब कि थोड़ा सा चेंजमेंट करके अपनी उस आदत को चेंज करके क्या करेगा, अब वो एक निश्चित हुक में ही टांगा करेगा अपनी हैट और कोट को। ठीक है, जिससे क्या होगा, जिसका बेनिफिट क्या होगा कि जब वो वापस आएगा तो उसको जो ढूंढने में कठिनाई होती है हैट और कोट को, वो ज़्यादा नहीं हुआ करेगी। फोर्थ नंबर सेशन में हम लोगों ने देखा कि जो राइटर है, जो मिस्टर बेल्फोर की बात करते हैं, मिस्टर बेल्फोर क्या होते हैं, काफ़ी अच्छे स्पीकर होते हैं और एक दिन क्या होता है, इनकी स्पीच लगी होती है और ये अपने बड़े भाई के कपड़े पहन लेते हैं और जिसकी वजह से इनकी हाथ हिलाने वाली जो भी आदत होती है वो उसकी वजह से ये स्पीच नहीं अच्छी दे पाते हैं और फेल हो जाते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ हमको देखने को यहाँ पर मिलती है कि अपनी हाथ हिलाने वाली आदत को को कंट्रोल नहीं कर पाते हैं बड़े कपड़ों की वजह से, और इनका जो सारा दिमाग होता है हाथ हिलाने में ही केंद्रित हो जाता है और इनका जो भी फोकस होता है वो बोलने से, स्पीक देने से ज़्यादा ऊपर हट कर, ऊपर उठ करके हाथों पर फोकस हो जाता है, जिसकी वजह से इनकी जो भी स्पीच होती है वो भी ख़राब हो जाती है। फिफ्थ पॉइंट में इन्होंने एनालिसिस के बारे में बताया है पूरे चैप्टर को कि आदतों को हमें पालना चाहिए, लेकिन समय समय पर उसको टाइम टू टाइम जब बात आए चेंजमेंट की तो उसको भी हमको करना ही चाहिए, ठीक है। जो आदतें होती हैं वो भी हमारी मशीन की तरीके होती हैं जो कि हमको सुविधा प्रदान करती हैं। इसके साथ ही साथ में हमारी आदतें जो भी होती हैं वो हमें लाइफ जीने के लिए हमें कन्वीनियंसी प्रदान करती हैं, ठीक है। और सबसे लास्ट में, एट लास्ट में ये चीज़ बोलते हैं कि इन्होंने उस पेंसिल को रख करके, उस पेन को रख करके पेंसिल को ये उठा लेते हैं और पेंसिल को उठा करके अपने आदत के अकॉर्डिंग आर्टिकल को लिखते हैं और आर्टिकल पूरा हो जाता है और हम और आप उस आर्टिकल को अभी पढ़ रहे होते हैं या फिर पढ़ चुके होते हैं। तो इसी तरीके से दोस्तों जो भी हमारा चैप्टर है ये ख़त्म होता है। आई होप कि आपको सारी चीज़ें क्लियरली समझ में आई होंगी। आई और अगर कोई भी आपको डाउट होता है तो प्लीज़ आप प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि आप कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करें, ठीक है। बहुत ज़्यादा इंतजार रहता है कमेंट्स का आपके, ठीक है। तो अभी के लिए फ़िलहाल इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग भी बात करेंगे दोस्तों और भी कुछ आने वाले न्यू एसेज के बारे में, ठीक है, जो कि रिलेटेड होंगे AG Gardiner, mister AG Gardiner से रिलेटेड ही होंगे, ठीक है। तो अभी के लिए फ़िलहाल इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ और नए टॉपिक्स के साथ में, जैसे कि फ्रांसिस बेकन से रिलेटेड हम लोगों को ऑफ डिस्कोर्स, ऑफ ट्रेवल, इस तरीके के कई सारे एसेज को कवर करना है। तो बने रहिए हमारे साथ में नेक्स्ट वीडियोज़ में भी। Thanks for watching this video, stay connect, stay safe, thank you once again.